हे गाइस, अगर आप अपने फ़ोन में wifi connect कर रहे हो और यहाँ पे saved लिख के आ रहा है और wifi connect नहीं हो रहा है, तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, तभी आपको समझ में आएगा कि कैसे wifi saved problem को सॉल्व करना है। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ तो दोस्तों, इसके लिए आपको ओपन करना है सेटिंग्स ऐप को। तो यहाँ पे आप आएंगे सेटिंग्स में, उसके बाद में यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है। तो यहाँ पे आपको एक वाईफाई का ऑप्शन दिख जाएगा, ये आप देख सकते हो। तो आप नीचे देखना, आपको वाईफाई का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको वाईफाई पे टैप करना है। तो जैसे ही आप वाईफाई पे क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो ये वाईफाई है जो यहाँ पे नीचे saved लिख के आ जाता है, ये wifi connect नहीं होता है। ठीक है, तो चलिए इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है ये देखते हैं। इसके लिए दोस्तों नीचे की साइड में आप देख सकते हो आपको एडिशनल सेटिंग्स मिल जाएगी। आप यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे दोस्तों आपको मैनेज saved नेटवर्क्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे दोस्तों आज तक आपने जितने भी wifi connect करे होंगे सभी यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। एंड जो भी वाईफाई नेटवर्क कनेक्ट नहीं हो रहा है उसको सिंपल आपको डिलीट कर देना है यहाँ से। जैसे कि एक ही है ये जो कनेक्ट नहीं होता, saved लिख के आ जाता है। तो यहाँ पे सामने डिलीट का ऑप्शन है, अभी आप यहाँ पे डिलीट पे टाइप करेंगे। उसके बाद में नीचे आप यहाँ पे फॉरगॉट नेटवर्क पे क्लिक करके सिंपल बैक आएंगे। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपने वाईफाई को फॉरगॉट किया है, अब यहाँ पे दोबारा से नई लिस्ट में आएगा। आपको सिंपल इस पे टाइप करना है और यहाँ पे आपको इसका पासवर्ड डाल के इसमें दोस्तों हो जाना है कनेक्ट। तो अब जैसे ही आप पासवर्ड डाल के कनेक्ट करोगे ये wifi connect हो जाएगा एंड saved का जो एरर है वो सॉल्व हो जाएगा। जनरली ये प्रॉब्लम ज़्यादातर तभी आता है अगर आप किसी का वाईफाई काफ़ी टाइम से कनेक्ट करके यूज़ कर रहे होते हैं और अगर वो पासवर्ड चेंज कर देता है उसकी वजह से प्रॉब्लम आ जाता है। इसके अलावा कोई और कारण भी हो सकता है। तो इस तरीके से यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा एंड wifi connect हो जाएगा। लेकिन गाइज अगर आप ये करते हो और फिर भी यहाँ पे saved लिख के आ रहा है, प्रॉब्लम सही नहीं होता है, तो मैं आपको दूसरी सेटिंग बता देता हूँ। ये पहले सेटिंग है, इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता है then आप ये दूसरा प्रोसेस करना। तो दूसरी सेटिंग फिर आप क्या करेंगे, आपको सिंपल आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे आपको कनेक्शन शेयरिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर टैप करना है, नीचे मिल जाएगा। जैसे आप टैप करोगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग्स मिल जाएगी, यहाँ पे रीसेट वाईफाई वाला, ये देख सकते हो, आपको इस पे टैप करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो वाईफाई, मोबाइल डेटा, ब्लूटूथ, ये सब यहाँ पे रीसेट होगा। आपको नीचे सेटिंग्स पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपका जो भी लॉक है वो डालना है, यहाँ पे आप रीसेट पे टैप करेंगे।
तो रीसेट करेंगे और तो सक्सेसफुली आपके फ़ोन का जो वाईफाई जो भी नेटवर्क सिस्टम है वो रीसेट होगा, जो भी प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। साथ ही साथ आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट भी कर लेना है, because अगर काफ़ी लंबे टाइम तक फ़ोन ऑन रहता है उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आ सकता है। तो अभी गाइज हमारा फ़ोन रिबूट हो चुका है। अब दोस्तों आप wifi connect करना तो कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पे वो जो saved का इशू है वो नहीं आएगा। तो अभी हमने यहाँ पे वाईफाई को रीसेट करा था तो इसलिए मेरे को दोबारा यहाँ पे पासवर्ड इंटर करना पड़ेगा। आप देख सकते हो सक्सेसफुली यहाँ पे wifi connect हो चुका है। तो गाइज यार इस तरीके से अगर आपके फ़ोन में wifi connect नहीं हो रहा है, wifi saved लिख के आ रहा है, तो आप इस तरीके से आप काफ़ी आसानी से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, इस चैनल पे पहली बार आया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।